सालों पहले एक नगर में किसी सेट के साथ बेटे रहते थे, सभी की शादी सेट ने समय रहते करवा दी, साथों बहु मिलकर घर का काम भी किया करती थी, उन सभी में से सेट की सबसे छोटी बहु खूब संसकारी थी एक दिन यूही काम करते हुए घर की बड़ी बहु ने अपनी देवरानियों से कहा कि घर को लीपने के लिए पीली मिट्टी नहीं है जंगल जाकर मिट्टी लानी होगी जेथानी के ऐसा कहते ही सभी उसके साथ घर लीपने के लिए मिट्टी लाने के लिए निकल गए सभी खुर्पी से मिट्टी निकाल ही रहे थे कि तभी सबसे बड़ी वाली बहु को एक नाग नजर आया उसे मारने के लिए जैसे ही बड़ी वाली बहु ने खुर्पी उठाए वैसे ही सबसे छोटी बहु ने कहा जेथानी जी इसे मत मारिए इसकी कोई गलती नहीं है, जंगल तो इसका घर है, अपनी देवरानी की बात मानकर उसने नाग को कुछ नहीं किया तभी उस छोटी बहु ने नाग से कहा कि आप एक जगह पर अलग से बैठ जाए हम तब तक मित्ती खोदते हैं फिर आपके पास आएंगे, इतना कहकर सभी मित्ती निकालने लगे और कुछ देर बाद घर चले गए, सभी के दिमाग से नाग वाली बात निकल गई थी अगले दिन छोटी बहु को अचानक से याद आया कि उसने नाग को इंतजार करने के लिए कहा था वो तुरंट अपनी सभी जेथानियों को अपने साथ लेकर नाग के पास चली गई वहाँ देखा तो वो नाग उन सभी के इंतजार में उसी जगह पर बैठा हुआ था नाग को देखते ही छोटी बहों ने प्यार से कहा भाईया कल हम लोग आपके पास आना बूल गए थे उस बात के लिए आप हमें माफ कर दीजिए जवाब में नाग बोला तुमने मुझे भाई कहा है इसलिए मैं तुम्हें दंड नहीं दे रहा हूँ नहीं तो अब तक मैं तुम्हें डस चुका होता आज के बाद में तुम हमेशा के लिए मेरी बहन रहोगी अब तुम अपने भाई से कोई वर्दान मांगो मैं तुम से बहुत खुश हूँ इतना सब सुने के बाद छोटी बहू ने नाग को बोला मेरा कोई ही सगा भाई नहीं है इसलिए मैंने आपको भाई कहा था आपसे आप मेरे भाई हो अब हरदम मेरी लक्षा करना आपका फर्ज है बस यहीं वर्दान मुझे आपसे चाहिए नाग ने हर कदम पर साथ देने का वादा किया और अपने रास्ते निकल गया सेट की सारी बहु भी अपने घर लोट गई कुछ समय बाद नाग इंसान का रूप बना कर अपनी बहन से मिलने सेट के घर गया उसने सेट से कहा कि मेरी छोटी बहन को बुला दो वो आपकी छोटी बहु है पहले तो उनके मन में हुआ कि बहु का कोई भाई ही नहीं था ये कहा से आ गया फिर भी उन्होंने अपनी छोटी बहु को बाहर बुलाया नाग ने फिर साथ में बेहन को अपने घर लेकर जाने की बात की सेथ ने इसकी भी आ गया दे दी तभी नाग ने अपनी बेहन से पुछा कही तुम मुझे भूल तो नहीं गई हो न जवाब में बेहन बोली वहाँ हर तरफ सोना चांदी और अन्य कीमती सामान है वहाँ नाग की बेहन आराम से कुछ दिनों के लिए रहने लगी नाग की मा भी उसे खूब प्यार करती थी एक दिन नाग की मा ने छोटी बहु को अपने भाई के लिए दूद लेकर जाने के लिए कहा छोटी बहु ने दूद को गर्म किया और भाई को पीने के लिए दे दिया अब गर्म दूद पीते ही नाग का मोँ जलने लगा ये सब देखकर नाग की मा को खूब गुस्सा आया नाग ने किसी तरह से अपनी मा के गुस्से को शान्त किया और बताया कि उसकी बहन को नहीं पता था कि मैं गर्म दूद नहीं पी सकता हूँ अब नाग के परिवार के साथ कुछ समय बीताने के बाद सेट की छोटी बहु अपने घर जाने लगी नाग ने अपनी बहन को खूब सारी दौलत और आभुशन देकर विदा किया बहु के साथ घर में इतना सारा धलाते देख सेट और उसकी जेठानिया हैराल हो गई एक दिन नाग की बहन को घर की बड़ी बहु ने कहा कि तुम अपने भाई से और सोना चान्दी लेकर आओ उसके पास तो खूब पैसा है वो तुम्हें मना नहीं करेगा छोटी बहु ने अपने भाई नाग को ये बात बताए इसके बारे में पता चलते ही नाग ने अपनी बहन का घर तरह तरह के आप भुश्रों से भर दिया सभी जेवरातों में से एक हीरे का हार बेशकीमती था उसे देखते ही हर किसी का मन उस पर आ जाता था होते होते उस हीरे की हार की खबर राज्य की रानी तक पहुची उसने छोटी बहु से हार लेकर खुद अपने पास रख लिया दुखी होकर सेट की छोटी बहु ने अपने भाई को इसके बारे में बताया गुसे में उसके नाग भाई ने रानी के गले के हीरे के हार को नाग बना दिया इससे दरकर रानी ने एकदम हार को अपने गले से उतारा और सेट की छोटी बहु को महल बुलवाया उसके महल पहुचते ही रानी ने छोटी बहु को बताया कि कैसे हार उसके गले में नाग बन गया था और उससे इसकी वज़े पूचने लगी तब सेट की छोटी बहु ने बताया कि नाग भाई ने ये हार सिर्फ मुझे पहनने के लिए दिया है इसे कोई दूसरा इंसान गले में डालेगा तो ये तुरंट साब बन जाएगा इस बात को सही सावित करने के लिए रानी ने सेट की छोटी बहु को साब बन चुके हार को पहनने के लिए कहा चोटी बहु ने जैसे ही नाग बने हार को गले में डाला तो वो दोबारा हीरे के हार में बदल गया महारानी ने ये सब होते हुए खोद अपनी आखों से देखा और हैरान रहे गए अब उसे सेट की चोटी बहु की बात पर यकीन हो गया उसने हार छोटी बहु को अपने साथ लेकर जाने के लिए कहा कितना सब होने के बाद रानी ने सेट की छोटी बहु को कुछ सोने की मुद्राय देकर महल से विदा कर किया अब सेट की छोटी बहु घर में सोने के सिक्के लेकर पहुची ये सब देखकर सेट की बड़ी बहु को जलन होने लगी, उसने सोचा की क्योंने ऐसा कुछ किया जाए, जिससे देवरानी परेशान हो जाए, उसने अपने देवर से पूछा, आखिर तुम्हारी पतनी को इतने आभूशन, धन ये सब कुछ कैसे मिला है, तुम्हें उस पर ध हो गया, उसकी हर बात को वो शक भरी निगाहों से देखने लगा, एक दिन इस बारे में उसने अपनी पतनी से बात की, खुद के लिए अपने पती से ऐसा सब सुनने के बाद वो दुखी हो गई, उसने सीधे अपने नाग भाई से मुलाकात की और अपने पती द्वारा कही गई सारी बातों के बारे में बता दिया, अपनी दुखी बेहन को देखकर नाग को भी गुस्सा आया, सीधे वो अपनी बेहन के पती से मिला और बोला कि अपनी बेहन को जेवरात और दूसरे तोहफे मैंने दिये है, तुम्हें उस पर किसी भी तरह का शक करने की जरूरत वो बहुत ही अच्छी है और अगर आगे से कभी भी तुमने उसे कुछ गलत कहा या उस पर शक किया, तो मैं तुम्हें जिंदा खा जाओंगा, नाग से ये सब सुनने के बाद सेट के बेटे ने उससे माफी मांगी और कहा कि आज के बाद से मैं ऐसी बाते बिलकुल भी न नहीं करूंगा, आप मेरे उपर गुस्सा मत कीजिए, मैं आपकी बेहन को किसी तरह का दुख नहीं होने दूंगा, इतना कहकर वो सीधे घर गया और अपनी पतनी से भी माफी मांगी, उसके बाद दोनों खुशी-खुशी साथ में रहने लगा, इसी तरह सेट की छोटी ब अथा से दो सीख मिलती है, पहली यह की किसी दूसरे के भरकाने पर और उनकी बातों से प्रभावित होकर अपने लोगों पर शक नहीं करना चाहिए, दूसरी सीख है कि अच्छा करने और सोचने वालों को उसका सकारात मकपल जरूर मिलता है